जय हिंद साथियों, मैं आपका भाई सूरज आप लोग का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार update iTi career में। प्यारे साथियों, आपको जैसा कि मालूम है कि आपका भाई आप लोग के साथ इस परिवार पे कुछ दिनों से आप लोग के साथ कांटेक्ट नहीं बना पा रहा था। इसके पीछे हमारा कुछ पर्सनल रीज़न था जो कि मैं आप लोग को शायद बता ना सकूं, लेकिन अब मैं आप लोग के साथ रिकवर हो चुका हूं, आप लोग के साथ मैं जुड़ चुका हूं और मैं आपको भरोसा दिलाता हूं कि अब आपको सभी जानकारी समय पे मिलती रहेगी। जो भी जानकारी आप लोग के लिए ज़रूरत होगी आपको मैं समय पर देने की कोशिश करूंगा। तो साथियों, आपका भाई सूरज जो आपके साथ इतने दिनों बाद जुड़ रहा है, तो क्या जानकारी लेकर आप लोग के लिए आया है, ये सबसे बड़ी बात हो जाती है। तो मैं आप लोग को बता दूं कि मैं उन सभी बच्चों के लिए खुशखबरी लेकर आया हूं जो कि कहीं ना कहीं टेंथ स्टैंडर्ड को पास कर चुके हैं। ठीक है, टेंथ स्टैंडर्ड से ऊपर आप किसी भी क्लास में रीडिंग कर रहे हैं या तो आप टेंथ स्टैंडर्ड के बाद आगे अपनी तैयारी को जारी रखे हुए हैं, तो ये आप लोग के लिए वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है। आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखेंगे ताकि आपको सारी जानकारी समझ में आ जाए। तो प्यारे साथियों, मैं जो बताने वाला हूँ ये आप लोग के लिए जो नोटिफिकेशन निकल कर आ रही है, ये जो वैकेंसी है, हम वैकेंसी के बारे में बताने वाले हैं आपको। तो ये जो वैकेंसी है वो हमारे India Post की तरफ से निकल कर आ रही है, मतलब कि भारतीय डाक की तरफ से निकल कर आ रही है। अगर मैं टोटल पोस्ट की बात कर लूँ तो चौवालीस हज़ार दो सौ अट्ठाईस टोटल पोस्ट है। नंबर ऑफ वैकेंसी की बात कर लें तो चौवालीस हज़ार दो सौ अट्ठाईस पोस्ट आप लोग के लिए कहीं ना कहीं जारी किया गया है India Post की तरफ से। अब जो पोस्ट जारी किया गया है वो किस किस डिपार्टमेंट में जारी किया गया है, कौन कौन से सीट के लिए जारी किया गया है और आप लोग इसके लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी चाहिए आपको, ये सारी बातें हम आपको बताने वाले हैं। तो आप वीडियो में पूरे बने रहेंगे और मैं आपको पूरे वेबसाइट पे ऑथेंटिक जानकारी देने की कोशिश करूंगा, आप लोग बने रहेंगे। तो इसके लिए साथियों, आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन या तो डेस्कटॉप में अपने किसी भी ब्राउज़र पे जाना है और उस ब्राउज़र में आपको सर्च करना है Indian post dot government dot in, जहाँ पे आपको ये official website Indian post payment bank का जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे आपको कहीं ना कहीं लेकर चला जाएगा। आप जैसे ही India Post के ऑफिशियल वेबसाइट पे आएंगे तो आपको नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद मैं आपको दिखा दूं तो आपको लेफ्ट साइड में कहीं ना कहीं इस प्रकार का बटन देखने को मिल जाएगा। इस बटन पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको करियर वाले ऑप्शन पे जाना है। ओके, जैसे ही आप करियर वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो आपको कहीं ना कहीं इस तरीके से देखने को मिलेगा, जहां पे आपको कैंडिडेट्स कॉर्नर में जाना है और कैंडिडेट्स कॉर्नर में जैसे ही आप जाएंगे तो यहां पे आपको एक स्लाइडर चलता हुआ दिखेगा, GDS online engagement scheduled जो 2024 जुलाई के लिए जो वैकेंसी की पोस्ट हमने बताई थी चौवालीस हज़ार दो सौ अट्ठाईस पोस्ट, ये आपको कहीं ना कहीं स्लाइड करता हुआ नजर आ जाएगा। ओके, इसके बाद आपको बारी बारी से कुछ चीज़ें देखने को मिलेंगी।
तो पहले पॉइंट में आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा, फिर जाके आपका स्टेज वन में रजिस्ट्रेशन, फिर अप्लाई कैसे करना है, फी पेमेंट आप करेंगे तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। उसके बाद कैंडिडेट्स का जो गिव अवे होगा, जो मतलब कि आपने फॉर्म जो सबमिट करेंगे तो वो आपका जो है हार्ड कॉपी आपको दे दिया जाएगा। तो आपको सबसे पहले यहाँ से नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लेना है और जैसे ही नोटिफिकेशन को डाउनलोड करेंगे तो मैं आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। इससे पहले मैं कुछ बातें और बता दूँ आपको कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि अलग अलग जगह के लिए अलग अलग जोन वाइज आपको एक स्टेट के लिए सीट दिया गया है और इन सभी स्टेट में कुछ ना कुछ अलग अलग क्राइटेरिया रखे गए हैं और इन क्राइटेरिया को मैं आपको बताने वाला हूँ। आप इधर देख सकते हैं कि किस प्रकार से आप इस फॉर्म को फिलअप करेंगे। नोटिफिकेशन होगा, रजिस्ट्रेशन होगा, अप्लाई ऑनलाइन फॉर्म होगा, पेमेंट करना है हेल्प डेस्क में आपको, उसके बाद आपको सारा गिव अवे मिल जाएगा। ओके, तो चलिए हम नोटिफिकेशन को डाउनलोड करते हैं। नोटिफिकेशन डाउनलोड करने के बाद आपको सारी बातें समझाते हैं। तो हमने नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लिया और डाउनलोड होकर नोटिफिकेशन हमारे इंटरफेस पे खुलकर इस तरीके से आ चुका है। आप लोग यहाँ देख सकते हैं ये government of India ministry of communication department of post, मतलब कि India Post के कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट से ये हम लोग के लिए नोटिफिकेशन निकल कर आ रही है। ठीक है, इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं तो इस नोटिफिकेशन का नंबर को आप देख सकते हैं, नोटिफिकेशन नंबर सत्रह तीन दो हज़ार चौबीस और डेटेड जो है बारह सात दो हज़ार चौबीस। बारह सात दो हज़ार चौबीस मतलब कि कि आपका ये बारह सात को डिपार्टमेंट में कहीं ना कहीं जारी किया गया और डिपार्टमेंट ने इसे ऑथराइज करके आपको जारी कर दिया। ठीक है, इसके बाद हम आगे आपको बताएंगे आगे क्या बात है। Gramin Dak Sevak मतलब कि gds के लिए फॉर्म निकल कर आ रही है, ऑनलाइन इंगेजमेंट शेड्यूल जुलाई 2024। ठीक है, इसमें कुछ कुछ बातें हैं जो हम आपको बताने वाले हैं। तो application are invited for the eligible candidate for fill the vacant post of Gramin Dak Sevak, मतलब कि gds पोस्ट के लिए आप अपना एप्लीकेशन दे सकते हैं। उसके बाद बीपीएम मतलब कि ब्रांच पोस्ट मास्टर के लिए भी दे सकते हैं और एबीपीएम मतलब कि असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर के लिए भी आप एलिजिबल हैं, तो आप एप्लीकेशन कर सकते हैं। ठीक है, इसके लिए आपको वेबसाइट भी यहाँ पे नीचे दिया गया है कि किस वेबसाइट पे आपको विजिट करना है, जो कि हमने आपको पहले ही बता दिया है। ओके, आगे की जानकारी को देखें तो आगे बढ़ते हैं हम जब, तो यहाँ पे दिया गया रजिस्ट्रेशन या online application edit correction windows, मतलब कि आप इसके लिए रजिस्ट्रेशन करेंगे, फिर आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करने का मौका दिया जाएगा और उसके बाद अगर कोई गलती हो जाती है तो इसके लिए आपको एडिट और करेक्शन करने के लिए भी कुछ ना कुछ समय दिए जाएंगे India Post के द्वारा, जो कि आपको यहाँ पर दिया गया। और इस बीच में आप पढ़ सकते हैं the candidate would need to registered themselves before submitting as online application, मतलब कि आप अपने एप्लीकेशन को सबमिट करने से पहले अपने सारे डिटेल को देख लेंगे और उसके बाद अपना सबमिशन करेंगे। उसके बाद वैलिड मोबाइल नंबर पे आपको ओटीपी आने वाला है, ईमेल एड्रेस के जरिए वेरीफाई करने वाला है। तो ये सारी बातें इसमें कहीं ना कहीं लिख कर बताया गया है, तो आप इसको रीड कर लेंगे। ये नोटिफिकेशन मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे भी दे दूंगा, तो आप वहां से डाउनलोड करके रीड कर सकते हैं। ओके, आगे जब बढ़ते हैं तो आगे हमें कुछ और बातें बताई गई है जो कि मैं आपको बता दूं तो registration and submission online application, मतलब कि आप एप्लीकेशन कब से कर सकते हैं, तो पंद्रह सात दो हज़ार चौबीस से आप लोग इसका एप्लीकेशन कर सकते हैं पाँच आठ दो हज़ार चौबीस तक। मतलब कि हमें जो नोटिफिकेशन अभी मिला है सत्रह तारीख को, लेकिन ये ऑनलाइन एप्लीकेशन की डेट की बात करें तो ये पंद्रह तारीख से ही वेबसाइट पे कहीं ना कहीं आ चुका था, लेकिन जानकारी आप लोग को दो दिन बाद मिली है। उसके बाद एडिट या करेक्शन विंडो, मतलब कि अगर आपके फॉर्म में कोई गलती हो जाती है तो आप छः आठ दो हज़ार चौबीस से लेकर आठ आठ दो हज़ार चौबीस तक, मतलब दो दिनों के अंदर उसको करेक्शन कर सकते हैं, मतलब कि आपकी गलती को सुधार सकते हैं। ओके, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट डेट होने वाला है जो कि आप करेक्शन कर सकते हैं और एप्लीकेशन कर सकते हैं। इसके बाद आपको बताया गया है service conditions and brief job profile and resistance. उसके बाद इसमें क्या बताया गया कि आपको किस प्रकार का सर्विस देना है, या तो आपको किस तरीके से जॉब पे रखा जाएगा, आपको क्या-क्या काम करने होंगे, ये सारी बातें आपको इसमें बताया गया है कि आपको gds पे अगर है तो आप gds पोस्ट पे क्या काम करने वाले हैं, उसके बाद बीपीएम पे है तो आपको क्या काम करवाया जाएगा और एबीपीएम पे है तो आपको क्या काम करवाया जाएगा। तो ये सारी डिटेल इस पोस्ट में आपको दिखाया जाएगा। ठीक है, इसमें आप देख सकते हैं कि ब्रांच पोस्ट मास्टर के लिए अलग से सारी बातें लिखी गई है, उसमें कुछ कुछ अलग अलग नंबर्स में आपको बातें बताई गई है। और इसके बाद आगे बढ़ें तो आगे बढ़ने के बाद असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर के लिए, मतलब कि एबीपीएम के लिए क्या बातें हैं, तो सारी बातें आपको यहाँ पे डिटेल में लिखा हुआ है, तो आप लोग इसको पढ़ लेंगे अपने से ताकि आपको समझ में आ जाए। और उसके बाद डाक सेवक के लिए क्या-क्या बातें हैं वो भी आपको बताया गया है। ओके, इसके बाद जो आपको ज़रूरी की चीज़ है वो मैं बता देता हूँ कि आपको रेजिस्टेंस मतलब कि डाक सेवक are required to reside within delivery. अगर आप डाक सेवा पोस्ट पे नियुक्त होते हैं तो आपको डिलीवरी का भी काम दिया जा सकता है। ओके, तो इसके लिए आपको दिक्कत नहीं करना है। उसके बाद मैं पे स्केल की भी बात करूंगा कि अलग-अलग डिपार्टमेंट मतलब कि अलग-अलग पोस्ट पे आपको अलग-अलग पे स्केल होने वाला है। तो अगर आप डिलीवरी के काम में जाते हैं तो आपका पे स्केल क्या होने वाला है, ठीक है, इसमें ये बात भी दी गई है। इससे पहले मैं बता दूं कि आपका पे स्केल जो मैंने बताया कि आपका बीपीएम अगर बनते हैं आप, मतलब कि ब्रांच पोस्ट मास्टर अगर बनते हैं तो आपका पे स्केल होने वाला है बारह हज़ार से लेकर उनतीस हज़ार तीन सौ अस्सी रुपये तक आपका पे स्केल होने वाला है। उसके बाद एबीपीएम या तो डाक सेवक अगर आप पोस्ट पर नियुक्त होते हैं तो आपका दस हज़ार से लेकर चौबीस हज़ार के बीच में सैलरी होने वाला है। ठीक है, तो ये ज़्यादा सैलरी नहीं है, लेकिन आप देख सकते हैं कि बेरोजगारी का जिस तरह से सबब बढ़ते जा रहा है उस जगह पे आपको गवर्नमेंट जॉब में दस हज़ार से चौबीस हज़ार कोई शुरुआती में कोई गलत नहीं है, लेकिन आप लोग अपने तरीके से देख सकते हैं। इसके बाद एज लिमिट की बात करेंगे। एज लिमिट आप देख सकते हैं, एज लिमिट में बताया गया मिनिमम अट्ठारह साल और मैक्सिमम ईयर फोर्टी ईयर बताया गया। ठीक है, तो चालीस साल तक के लोग जो होंगे ये इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। इसके अलावा आपको बता दूं तो इसमें एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है, subject to relaxation as per subject. ठीक है, आपको एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। आप जिस कैटेगरी में आएंगे अगर उस कैटेगरी में आपको एज रिलैक्सेशन परमिटेड होगा तो आपको दिया जाएगा। ओके, यहाँ पे वो सारी डिटेल भी दी गई है कि शेड्यूल कास्ट को पाँच ईयर, उसके बाद अदर बैकवर्ड कास्ट मतलब कि ओबीसी वाले बच्चों को तीन ईयर, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन वाले बच्चों के लिए मतलब कि ईडब्ल्यूएस बच्चों के लिए कोई भी रिलैक्सेशन नहीं रखा गया है। उसके बाद अलग अलग बच्चों के लिए अलग अलग तरीके से आपका एज रिलैक्सेशन देखने को मिल जाता है। और प्यारे साथियों, अब हम पहुंच चुके हैं सबसे महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन जो कि हमने आपको शुरुआत में बताया था, एडुकेशनल Qualification. एडुकेशनल Qualification इसलिए मैं बता रहा हूं क्योंकि gds का फॉर्म जो अभी आप लोग के लिए निकल कर आ रहा है, पोस्ट काफ़ी ज़्यादा है, चौवालीस हज़ार दो सौ अट्ठाईस पोस्ट थोड़ा नहीं होता है, बहुत ज़्यादा पोस्ट देखने को मिल रहा है आप लोग को। लेकिन आप लोग को एसेंशियल Qualification या तो एजुकेशनल Qualification क्या रखा गया है ये जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो आपको अलग-अलग तरीके से बताया गया। Educational qualification for the engagement of GDS is secondary school examination pass certificate of tenth standard with passing mark in mathematics and English. मतलब कि आप किसी भी बोर्ड से, मतलब कि रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से, मतलब कि सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन से टेंथ का स्टैंडर्ड पास किए होना चाहिए। और इसके अलावा आपका जो पासिंग मार्क है वो मैथमेटिक्स और इंग्लिश दोनों में ही आपको पास मार्क मिले होने चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, अन्यथा इस फॉर्म को आप फिलअप नहीं कर सकते। इसके मतलब हम कह सकते हैं आपको कि आप अगर टेंथ पास हैं और आपका जो पासिंग मार्क है मैथ और इंग्लिश में, अगर आपने उस पासिंग मार्क को हासिल किया है तो आप इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। ओके, इसके अलावा आपको रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड से होना चाहिए और गवर्नमेंट से या तो यूनियन टेरिटरी इन इंडिया, मतलब कि यूनियन टेरिटरी इंडिया में कोई भी संस्थान ऐसा हो जिसमें मान्यता प्राप्त हो, तो वहाँ से भी अगर आप टेंथ किए होंगे तो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। ओके, इसके अलावा दूसरे पॉइंट में देख लेते हैं, the applicant should have stand the local language at least of the tenth standard from the recognised board. मतलब कि आपने जो टेंथ स्टैंडर्ड किया है उसमें आपका जो लोकल लैंग्वेज, मतलब कि हिंदी हो, मैथिली हो, उर्दू, बांग्ला, जो भी आपका स्टैंडर्ड लैंग्वेज हो, उसका नॉलेज आपके पास लिखने का और बोलने का नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। अगर ये नहीं होता है तो आपको कहीं ना कहीं इसमें दिक्कत आ सकती है। इसके अलावा मेरे साथियों आप लोग के लिए एक और बातें बताई गई है, अगर आप अरुणाचल प्रदेश के स्टूडेंट हैं, अगर अरुणाचल प्रदेश के बच्चे हैं तो आप लोग के लिए एक क्राइटेरिया रखा गया जो कि मैं आपको बता देता हूँ। Special provision for the engagement of GDS in the state of Arunachal Pradesh. अगर आप अरुणाचल प्रदेश में आपका इंटरेस्ट है कि आप अरुणाचल प्रदेश में फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो आप अरुणाचल प्रदेश में फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, लेकिन आपके पास थर्ड लैंग्वेज के रूप में एक अलग सा Qualification होना चाहिए। मतलब कि अगर आप यूपी बिहार से अगर बिलोंग करते हैं जहाँ पे हिंदी को ज़्यादा प्रेफर किया जाता है, अगर वहाँ से आप अरुणाचल प्रदेश में फॉर्म को फिलअप करना चाहते हैं तो आपको अरुणाचल प्रदेश का लैंग्वेज या तो थर्ड लैंग्वेज इंग्लिश आना चाहिए, ठीक है। अगर अंग्रेजी नहीं आती है आपको तो आपको कहीं ना कहीं इस फॉर्म को भरने में दिक्कत हो सकती है, या तो आपको अपने स्टेट से ही फॉर्म को फिलअप करना पड़ जाएगा। ओके, तो ये आपके लिए तीसरा कहीं ना कहीं नोटिफिकेशन था जारी किया गया था जो कि India Post ने बताया था आपको। इसके बाद अदर Qualification के लिए बोल दे तो अदर Qualification में आपको बताया गया नॉलेज ऑफ कंप्यूटर, मतलब कि आपके पास थोड़ा थोड़ा बहुत कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए। कंप्यूटर में आप कुछ जानते हो, अगर नहीं जानते तो भी कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, लेकिन आपके पास अगर थोड़ा बहुत नॉलेज है कंप्यूटर का तो आपके लिए कहीं ना कहीं फ़ायदे होने वाले हैं। उसके बाद नॉलेज ऑफ साइकिलिंग, मतलब कि आपको साइकिल चलाना आना चाहिए, क्योंकि अगर आपको डाक सेवा में कहीं नियुक्त किया जाता है तो आपको कोई डिलीवरी के लिए जो अगर बोला जाए तो आपको साइकिलिंग आना चाहिए ताकि आप उस सामान को वहाँ से पहुँचा सके, ठीक है। उसके बाद एडुकेटेड मीन्स इन लाइवलीहुड, मतलब कि आपको किसी भी व्यक्ति के साथ कैसे बात करना है, उनके साथ कैसे अपने संबंध को बैठाना है, इन सब बातों का भी जानकारी आप लोगों के पास होना चाहिए, ठीक है। तो ये सारी आपके पास अदर Qualification में होना चाहिए, तब जाके आपको gds के फॉर्म के लिए एलिजिबल माना जाएगा। उसके बाद रिजर्वेशन आप लोग पढ़ सकते हैं कि किन बच्चों को रिजर्वेशन दिया गया है, S C, S T, O B C और पी डब्ल्यू डी वाले बच्चों को कहीं ना कहीं रिजर्वेशन दिया गया है, ओके। तो ये सारी डिटेल आप लोग अपने से पढ़ सकते हैं, मैं आपको दे दूंगा टेलीग्राम चैनल पे। अब आप फॉर्म को कैसे फिलअप करेंगे इसके लिए मैं आपको अलग से वीडियो बनाकर बता दूंगा, ताकि आप फॉर्म को भी फिलअप कर सकते हैं। और मैं वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करूंगा, बहुत लंबा नोटिफिकेशन दिया गया है, तो जो ज़रूरी की जानकारी थी मैं आपको शेयर कर चुका हूं। आप देख सकते हैं कि 36 पेज का कहीं ना कहीं नोटिफिकेशन है और जिसमें से हम 10 पेज को ही कवर कर पाए, लेकिन आपको जो ज़रूरत की जानकारी थी वो मैंने बता दिया है कि फॉर्म कब से फिलअप किए जाएंगे। उसके बाद आप के पास क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, एजुकेशनल Qualification क्या क्या होना चाहिए, और डॉक्यूमेंट की बात कर ले तो आपके पास मार्कशीट होना चाहिए टेंथ का, आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट, पीडब्ल्यूडी सर्टिफिकेट अगर आप पीडब्ल्यूडी में आते हैं, ईडब्ल्यूएस में है तो ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट, ट्रांसजेंडर अगर है तो ट्रांसजेंडर का सर्टिफिकेट, उसके बाद डेट बर्थ ऑफ सर्टिफिकेट होना चाहिए, और उसके बाद मेडिकल सर्टिफिकेट अगर इशू है आपके पास तो मेडिकल सर्टिफिकेट भी होना चाहिए कि आप मेडिकल से फिट हैं, ओके। तो ये सारी सर्टिफिकेट आपको होंगे आप जब डिलीवरी के लिए जाएंगे। तो ये सारी बातें आपको आगे चलकर काम देने वाला है। तो मैं आप लोग को ये नोटिफिकेशन दे दूंगा। ये बहुत बड़ी वैकेंसी आप लोग के लिए निकल कर आ रही है, चौवालीस हज़ार कहीं ना कहीं बहुत बड़ी सीट होती है, तो आप लोग इसके लिए तैयार होंगे और इस फॉर्म को फिलअप करेंगे। आपको हमने डेट बता दिया है, डेट जो होने वाला है वो कब से डेट होने वाला है, तो यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट डेट जो है मैंने बता दिया था कि पंद्रह सात दो हज़ार चौबीस से ये फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, लेकिन आज से आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। साइट ओपन हो चुका है, पोर्टल ओपन हो चुका है, और इसका लास्ट डेट कब है तो लास्ट डेट आपको पाँच आठ दो हज़ार चौबीस तक है। और करेक्शन के लिए आपका विंडो जो खुलने वाला है वो छः आठ दो हज़ार चौबीस से आठ आठ दो हज़ार चौबीस के बीच खुलने वाला है। तो ये हमारी तरफ से जानकारी थी जो कि टेंथ वाले बच्चे जो टेंथ पास कर चुके हैं उनके लिए कहीं ना कहीं बेहतर बम्पर भर्ती निकल कर आ रही है। तो आप लोग इस फॉर्म को ज़रूर फिलअप करें। हम मिलेंगे आपसे लगातार, अब मिलते रहेंगे अच्छे नोटिफिकेशन के साथ। तब तक के लिए आप हमें इजाज़त देंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।